Hello everyone, once again welcome back to our YouTube channel Nursing Notes. और आज की इस वीडियो में बात करेंगे हम Catheterization के बारे में, जो सब्जेक्ट है fundamental of nursing, GNM nursing and BSc nursing दोनों स्टूडेंट्स के लिए। इससे रिगार्डिंग आपको पाँच नंबर का क्वेश्चन बन सकता है Catheterization के बारे में, प्रोसीजर एक, ठीक है, इससे रिगार्डिंग। नेक्स्ट इंट्रोडक्शन देखेंगे। सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन क्या है। In date inserted of a tube और रग catheter through the urethra into the urinary bladder for removing urine. इसके अंदर क्या होता है, एक रबर ट्यूब या फिर catheter होता है, उसको क्या करेंगे, इंसर्ट करेंगे किससे थ्रू, यूरेथ्रा के थ्रू, किसके अंदर, यूरिनरी ब्लडर के अंदर, ठीक है। ये यूरिनरी ब्लडर है, इसके अंदर क्या है, ये आपका यूरेथ्रा है। यहाँ से क्या रबर का जो ट्यूब होता है वो इंसर्ट करेंगे यहाँ पे यूरिनरी ब्लडर के अंदर, तो उसको कहेंगे हम Catheterization. किस लिए करते हैं, जो यहाँ पे जो ब्लडर के अंदर जो यूरिन है उसको रिमूव करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। पर्पस, पर्पसेस क्या है इसके, सबसे पहला है रिलीविंग यूरिनरी रिटेंशन के लिए, ठीक है, जो डिजीज़ होती है यूरिनरी रिटेंशन उसको रिलीव पाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। Next, empty the bladder before, during और आफ्टर सर्जरी। यहाँ पे सर्जरी लिखा हुआ है। क्या करते हैं इसका यूज़ किस लिए, जो एम्प्टी करते हैं, मतलब जो यूरिनरी ब्लडर है उसको खाली कर दे, कब, सर्जरी के दौरान, तब इसका यूज़ किया जाता है Catheterization का। Next, allow accurate measurement of urine output. और किस लिए यूज़ करते हैं, एक्यूरेट मेजरमेंट के लिए, ठीक है। आउटपुट होता है यूरिन आउटपुट, एक्यूरेट मेजरमेंट करने के लिए Catheterization किया जाता है। Next, types of catheter. Next हमारा टॉपिक है types of catheter. तो सबसे पहला है indwelling catheter, foley catheter and retention catheter. इनके तीन नाम है, ठीक है। जैसे कि आपको इमेज में दिखाई दे रहा है, ये होता है हमारा टू वे catheter, ठीक है। इसके बाद ये भी फीमेल catheter भी होता है, वो टू वे होता है। पीडियाट्रिक catheter होता है, वो भी टू वे होता है। एंड यहाँ पे थ्री वे catheter भी होता है, ठीक है। तो हमारे पास अलग अलग टाइप के catheter होते हैं इसके अंदर ही, फोलिस catheter के अंदर भी। This type of catheter is placed into the bladder and secured there for a period of time. ये किस लिए करते हैं, लॉन्ग पीरियड के लिए इसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। फोलिस catheter का यूज़ लॉन्ग पीरियड टाइम के लिए किया जाता है। डिसकंटिन्यू आफ्टर 24 एंड 48 आवर्स, यानी 24 से 48 घंटे के बाद इसको डिसकंटिन्यू कर देते हैं।
फोलिस catheter कैसा होता है, यहाँ पे दो चीज़ें होती है, एक होता है यूरिन के लिए, यूरिन ड्रेनेज के लिए होता है, और सेकंड होता है बलून पॉट के लिए, ठीक है। यहाँ से आप डिस्टिल वाटर जो होता है वो इंसर्ट करोगे तो यहाँ से डायरेक्टली आपका बलून फिलअप होगा, ठीक है। और यहाँ पे छोटे से पॉइंट्स होते हैं, यहाँ पे ब्लडर होता है, ब्लडर ओपनिंग, ठीक है, यहाँ ब्लडर ओपनिंग होती है छोटी छोटी। तो इस तरीके से क्या आपका फोलिस catheter होता है। Next rubber catheter, in and out catheter and non retention catheter होता है, ठीक है। एग्जाम्पल के नाइन्टी catheter, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, ये होता है हमारा के नाइन्टी catheter एग्जाम एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। यहाँ पे ओपनिंग होती है, ये होता है ब्लडर ओपनिंग। यहाँ पे दो चीज़ें होती है, यहाँ पे दो चीज़ें होती है, एक तो एनजी ट्यूब होती है, वो भी इसी सेम इसी की तरह दिखाई देता है, एंड के नाइन्टी जो catheter होता है वो भी सेम इसी की तरह ही दिखाई देता है। और इसका दूसरा यूज़ होता है सक्शन करते हैं तब इसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। दो चीज़ें आपको एक्स्ट्रा बता रहे हैं। Next is used to drain the bladder for a short period. और इसका यूज़ कब क्या कितने देर के लिए किया जाता है, पाँच से दस मिनट के लिए किया जाता है, शॉर्ट पीरियड टाइम के लिए इसका यूज़ किया जाता है रबड़ catheter का use. It may be inserted by the patient, और कभी कभी क्या है पेशेंट भी खुद इंसर्ट कर सकता है इस catheter को। नेक्स्ट सुप्राप्यूबिक catheter, जैसे कि आपको दिखाई रहा है जो सुप्राप्यूबिक एरिया होता है वहाँ से इंसर्ट करेंगे हम catheter को, ठीक है, इसको कहेंगे हम suprapubic catheter. This type of catheter is inserted into the bladder through a small incision above the pubic area. और इसका यूज़ कैसे करते हैं, ये कहाँ पे इंसर्ट करेंगे, ब्लडर के अंदर एक छोटा सा इंसिजन करेंगे, कहाँ पर, प्यूबिक एरिया पर, और वहाँ से क्या करेंगे, इंसर्ट करेंगे catheter को यूरिनरी ब्लडर के अंदर, इस तरीके से इमेज के अंदर दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है। तो ये होता है suprapubic catheter. It is used for continuous drainage, और इसका यूज़ क्या है, कंटिन्यूस ड्रेनेज के लिए किया जा सकता है, लॉन्ग पीरियड के लिए भी इसका यूज़ किया जा सकता है सुप्राप्यूबिक catheter का। नेक्स्ट प्रोसीजर की बात करेंगे। सबसे पहला होता है मेल के अंदर प्रोसीजर की बात करेंगे। पोजीशन कौन सी देंगे हम पेशेंट को, सुपाइन पोजीशन। जो मेल पेशेंट है उसको हम देंगे सुपाइन पोजीशन प्रोवाइड कराएंगे। Next clean the penis and retract foreskin, और क्या करेंगे, साफ पेनिस को साफ करेंगे, ठीक है, रिट्रैक्ट फॉर स्किन को भी क्लीन करेंगे distil water and Betadine, Betadine से, लिक्विड से, ठीक है। नेक्स्ट इंसर्ट करेंगे, कितना इंसर्ट करेंगे catheter को, सात से नौ इंच catheter को इंसर्ट करेंगे।
ल्यूब्रिकेंट catheter कितना करेंगे, 12 से 18 centimetre. Next use sterile water 10 to 15 M L only in inflate balloon. 10 से 15 एम एल ही हम क्या करेंगे, स्टेराइल वाटर को यूज़ करेंगे बलून को इन्फ्लेट करने के लिए। बलून कैपेसिटी कितनी होती है, 10 से 30 एम एल क्या है बलून की कैपेसिटी होती है मेल के अंदर, एंड फीमेल के अंदर भी सेम ही होती है। बलून कैपेसिटी आपकी होगी 10 से 30 एम एल फीमेल। अब फीमेल के अंदर प्रोसीजर की बात करेंगे तो सबसे पहले है position, dorsal recumbent position provide कराएंगे पेशेंट को। Next cleaning from the front to back genital area, ठीक है, फीमेल में जेनाइटल एरिया कैसे क्लीन करेंगे, front to back side. Next insert, कितना इंसर्ट करेंगे, 3 से 3.5 इसको इंसर्ट करेंगे फीमेल के अंदर। catheter को कितना इंसर्ट करेंगे, 3 से 3.5। नेक्स्ट ल्यूब्रिकेंट catheter 2.5 से 5 सेंटीमीटर, यानी 2.5 से 5 सेंटीमीटर इसको ल्यूब्रिकेट करेंगे। Next use sterile water 10 to 15 M L only in inflate balloon, ठीक है, और बलून के लिए कितना एम एल यूज़ करेंगे हम, स्टेराइल वाटर को 10 से 15 M L. Next balloon capacity इसके अंदर भी सेम रहेगी, 10 से 30 एम एल, ठीक है, इसकी बलून कैपेसिटी रहती है। तो इस तरीके से हमारा क्या है, Catheterization जो प्रोसीजर है वो कंप्लीट होता है। यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ये हमारे शॉर्ट नोट्स हैं, ठीक है, और भी जो प्रोसीजर है fundamental of nursing के वो भी अवेलेबल है चैनल पे, वहाँ पे जाके आप देख सकते हो। Thank.